नफीस मनिहार साहब हमारे दरमियान है। दोस्तों, पहले मैं शुरुआत यहाँ से करता हूँ कि अगर कोई, जिस राहत साहब ने एक लाइन कही थी, बुलाती है मगर जाने का नहीं। इको थोड़ा कम, इको इको कम, इको कम कर दो भाई थोड़ा, मैं सिंगर नहीं हूँ। बुलाती है मगर जाने का नहीं, राहत साहब ने कहा था, उनका तजुर्बा था, उनका दौर था।
जी।
लेकिन मेरा मानना है कि बुलाती है तो चले जाने का, नहीं तो कोई दूसरा चला जाएगा, है ना दोस्त। जैसा कि दोस्त मैं एक्टर हूं, मैंने बहुत फिल्मों में बलात्कार का सीन किया है, तकरीबन तीन सौ सतहत्तर सीरियल फिल्म में, लेकिन उसके बावजूद मेरी शादी नहीं हो रही भाई। तो मैंने कसम खाई है कि ना मैं खुद शादी करूंगा और ना ही अपने बच्चों को करने दूंगा।
अच्छा।
अच्छा, मैं मुबारकबाद दूंगा सारे टीम को। नफीस मनिहार साहब हमारे बीच हैं, अंसारुल्लाह चौधरी साहब, निसाद भाई, अमीरुल्लाह भाई, कुतुबुल्लाह खान, नसीबुल्लाह, नदीम भाई, नफीस चौधरी साहब, सब हैं। मैं चार लाइन बोलता हूं आपके लिए भाई, नफीस भाई के लिए। इजाज़त सर, पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे दूं। जिनको मैं पसंद हूं वो मुझ पर गुमान कर सकते हैं, जिनको मैं पसंद हूं वो मुझ पर गुमान कर सकते हैं, और जिनकी आंखों में खटकता हूं अपनी आंखें दान कर सकते हैं।
अच्छा। क्या बात है, क्या बात है, वाह।
शुक्रिया नफीस साहब, आपके लिए, आपके समातों के हवाले। कोई दौलत, कोई शोहरत, कोई इज्जत मांगे, कोई दौलत, कोई शोहरत, कोई इज्जत मांगे, मांगने वाले ये मेरी जान क्या मांगते हैं।
वाह। क्या बात है,
कोई दौलत, कोई शोहरत, कोई इज्जत मांगे, मांगने वाले ये मेरी जान क्या मांगते हैं। और मैंने उस रात को भी खुदा से मांगा है तुझको, जिस रात में लोग बख्शिश की दुआ मांगते हैं।
हाँ। क्या बात है, क्या कहना, वाह, बहुत अच्छे ज़ाकिर साहब,
मैंने उस रात भी खुदा से मांगा है तुझको, जिस रात में लोग बख्शिश की दुआ मांगते।
वाह।
भाई नफीस भाई, आपके लिए, मोहब्बतों के लिए। दोस्तों, shayari थोड़ी कॉमेडी है इमरान भाई।
जी जी जी।
क्या है ना, एक आजकल ऑनलाइन का ज़माना है, लोग मोबाइल पे नेटवर्क जिसे नहीं आता, कभी प्यार नहीं है, उसके ऊपर मिसरा है।
अच्छा।
तुम्हारे प्यार का अंदाज तो है फोर जी, लेकिन तुम्हारे प्यार का अंदाज तो है फोर जी, लेकिन वफाओं का तुम्हारी एक भी टावर नहीं आता।
हाँ। फोर जी लेकिन क्या बात है।
और मुझे मालूम होता कि तुम्हारा प्यार है वायरस, मेरे दिल का मोबाइल हैंग होने से बच जाता।
हाँ। आहा, क्या बात, क्या बात, क्या बात है, वाह।
अच्छा, ऑनलाइन में लफड़ा क्या होता? हाँ, फजल मनिहार साहब हैं, आज मुझे कमी लग रही सर, शुक्रिया। अयूब भाई नहीं हमारे दरमियान, इन्होंने ईजाद किया है बस्ती को। अयूब मनिहार साहब के लड़के हैं फजल साहब, बहुत अच्छे दोस्त हैं मेरे पुराने।
तो ऑनलाइन की बात थी फजल भाई, आई जो ऑनलाइन सत्तर बरस की औरत मुझ जैसे अहले दिल को वो बीट कर रही थी।
जी। हाँ। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
आई जो ऑनलाइन सत्तर बरस की औरत मुझ जैसे अहले दिल को वो बीट कर रही थी, और बनके वो टीन एजर लिखती थी I love you, मैं चैट कर रहा था वो चीट कर रही थी।
मुझ जैसे। हाँ। आहा आहा, अरे क्या अच्छा निभाए जाकिर भाई। आहा, चैट और चीट को बहुत अच्छा निभाए भाई।
मैं चैट कर रहा था,
वाह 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 वाह
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, मैं चैट कर रहा था वो चीट कर रही थी।
वाह
तो दोस्तों इस तरह की होती है शायरियां, बहुत तरीके से कर सकते हो आप, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको रदीफ काफिया मिसरा पता हो।
वाह। <laughs> क्या बात है,
<laughs> जी, माइक में थोड़ा छेद है भाई, सॉरी, तो सॉरी मैं अभी shayari के थोड़ा बैकड्रॉप में लेना ले जाना चाहूँगा। <laughs> भाई shayari के बैकड्रॉप में ले जाऊंगा।
वाह।
shayari कहाँ से शुरू होती है? जैसे मेरे दादा की shayari थी, मेरी दादा फिर बाप, मेरी मेरे बच्चों की shayari कैसी होगी। दादा की shayari इस तरह से थी, हाँ कुछ यादगार आपके लिए है सर, जिसने मेरा निकाह, इनके लिए है, जिसने मेरा निकाह पढ़ा है एक परी के साथ, बेगम हुई फरार उसी मौलवी के साथ।
हाँ। क्या बात,
किताबुल्लाह भाई के लिए है, जिसने मेरा निकाह पढ़ा है एक परी के साथ, बेगम हुई फरार उसी मौलवी के साथ, और मैंने भी ऐसा दांव खेला हुए मौलवी चित, मैं उनकी बीबी के साथ हूँ, वो मेरी बीबी के साथ।
हाँ।
तो shayari का दौर क्या, <laughs> shayari कैसी थी? पहले की shayari अलग थी। जैसे shayari ऐसी थी, कुछ यादगारे शहर सितमगर ही ले चलें, आए हैं इस गली में तो पत्थर ही ले चलें, रंजे सफ़र की कोई निशानी तो पास हो, थोड़ी सी खाके कोचे दिलवर ही ले चलें।
क्या बात
shayari का दौर बदला, मेरे बाप का टाइम आया, उनका अलग shayari का अंदाज था।
जी।
उनका shayari ये थी कि आ, उलझ करके तेरी जुल्फों में यूं आबाद हो जाऊं कि जैसे लखनऊ का मैं अमीनाबाद हो जाऊं।
हाँ। क्या बात है,
उलझ करके तेरी जुल्फों में यूं आबाद हो जाऊं कि जैसे लखनऊ का मैं अमीनाबाद हो जाऊं। मैं जमुना की तरह तन्हा निहारूं ताज को कब तक, कोई गंगा मिले तो मैं इलाहाबाद हो जाऊं।
हाँ। आए है आए है, वाह
कोई गंगा मिले तो मैं इलाहाबाद हो जाऊं।
वाह, क्या बात है।
और गजल कहने लगा हूं मैं, जरा सा मुस्कुरा तो दो, दानिश मुस्कुरा दो।
हाँ।
गजल कहने लगा हूं मैं, जरा सा मुस्कुरा तो दो, यही तो चाहती थी तुम कि मैं बर्बाद हो जाऊं।
आहा,
ये shayari थी। मैं जवान हुआ बीस साल का, मेरी shayari क्या थी?
वाह,
कभी चश्मे अबरू को हम देखते हैं, कभी उसकी जुल्फों के खम देखते हैं।
हाँ। वो हम देखते हैं,
अमीरुल्लाह भाई, कभी चश्मे अबरू को हम देखते हैं, कभी उसकी जुल्फों के खम देखते हैं, और कहाँ देखता होगा अब उसका शौहर उसे जिस तवज्जो से हम देखते हैं।
वाह। क्या कहने, वाह।
यहाँ तक सही है, यहाँ तक इमरान भाई सही था।
जी।
अभी नए बच्चे लोग हैं, उनकी shayari क्या है?
जी।
तुम्हारे प्यार में मैं इस कगार पे आ गया, तुम्हारे प्यार में मैं इस कगार पे आ गया, जिस दुकान का मालिक था उसी में पगार पे आ गया।
हाँ। इस कगार पे आ गया। क्या बात है,
और मैंने उसे खरीद के दिया टू बी एच के, मैंने उसे खरीद के दिया टू बी एच के, कमबख्त खा गई उसे भी बेच के। और कभी जिंदगी में रोना, कभी खुद पे मलाल आया, कभी जिंदगी में रोना, कभी खुद पे मलाल आया। गर्लफ्रेंड साथ में थी, बीवी का वीडियो कॉल आया।
क्या बात है, वाह।
अमीर, अमीरुल्लाह भाई, बड़ी फुर्सत से तुझे रब ने बनाया, बड़ी फुर्सत से तुझे रब ने बनाया, यही कह कह के तुझे सबने बनाया। अच्छा, फिल्मी लाइन का आदमी हूँ ना, फिल्मी कुछ shayari हो जाए। मैंने, अ, नफीस भाई, फजल भाई, या अल्लाह, या अल्लाह मेरा भी अच्छा लालन पालन हो, या मौला मेरा भी अच्छा लालन पालन हो, बीवी हो कैटरीना कैफ, नौकरानी विद्या बालन हो।
हम्म। क्या बात,
सपना देखना बुरी बात नहीं है, है ना सर?
सही बात है।
मोदी ने सपना देखा तो मैं भी देख सकता हूं। या अल्लाह मेरा भी अच्छा लालन पालन हो, बीवी हो कैटरीना कैफ, नौकरानी विद्या बालन हो। और मैं जहां जाऊं मेरे साथ भी एक लश्कर हो, सलमान बॉडीगार्ड हो, अमिताभ बच्चन मैनेजर हो।
वाह। वाह वाह वाह, क्या बात है।
बिपाशा, मलिका, मलाइका सब सेक्रेटरी हो, बिपाशा, मलिका, मलाइका सब सेक्रेटरी हो, और मेरा अकाउंटेंट केवल बप्पी लहरी हो।
हाँ।
मैं जब चाहूं क्रिकेट में सेटिंग करवा दूं, अनुष्का से डांस, विराट से बैटिंग करवा दूं।
वाह।
या मौला मुझे भी शादी का संदेशा आए, एक दिन डोनाल्ड ट्रंप की बेटी का रिश्ता आए,
वाह।
और शिल्पा शेट्टी पर्सनली मुझे योगा सिखाने आए, शिल्पा शेट्टी पर्सनली मुझे योगा सिखाने आए, शाहरुख खान खुद मेरे बर्थडे में नाचने आए।
क्या बात है, वाह।
बहुत लंबी लाइन है, आखिरी लाइन है। या मौला मैं भी मुअज़्ज़िज़ मोहतरम बन जाऊं, एक बार हिंदुस्तान का वज़ीर आजम बन जाऊं।
वाह, क्या बात,
शुक्रिया दोस्त। कुछ सी-, संजीदी shayari हो जाए, आखिरी पेशकश, वो उनका डिमांड है भाई। हाँ ओके सर, माइक वालों का आखिरी पेशकश मैं करके अपनी जगह लूंगा, नहीं तो बोलेंगे साला ये, आ, ऑर्गेनाइजर होके ऐसा कर रहा है। आखिरी लाइन है भाई, इजाज़त सर। बच्चियों के ऊपर है, बहनें बैठी हैं उनके ऊपर है कुछ। जी हाँ, बेटी है बच्चियों के ऊपर। बेटी बेटी होती, हिंदू की हो मुस्लिम को मायने वो नहीं रखता है, बेटी बेटी होती, इसके ऊपर मुद्दा है। मैं स्त्री हूं, मैं नारी हूं, मैं कली हूं, मैं फुलवारी हूं।
क्या बात है,
मैं स्त्री हूं, मैं नारी हूं, मैं कली हूं, मैं फुलवारी हूं, मैं दर्शन हूं, मैं दर्पण हूं, मैं नाद हूं, मैं ही गर्जन हूं।
क्या बात है,
मैं बेटी हूं, मैं माता हूं, मैं बलिदानों की गाथा हूं, मैं श्रीमद् भगवत गीता हूं, मैं द्रौपदी हूं, मैं सीता हूं।
वाह, क्या बात है,
पुरुषों की इस दुनिया ने मुझे कैसी नियति दिखलाई, कभी जुए में हार गए, कभी अग्नि परीक्षा दिलवाई।
क्या बात है।
सतयुग हो या कलयुग हो, इल्जाम मुझी पर आता है, क्यों घनी अंधेरी सड़कों पर चलने से मन घबराता है।
वाह।
मैं डरती हूँ, मैं मरती हूँ जब सफर अकेले करती हूँ। मैं डरती हूँ, मैं मरती हूँ जब सफर अकेले करती हूँ। डर का साम्राज्य उभरता है, कोई साया पीछा करता है।
वाह।
मेरी मुट्ठी बंध जाती है, दिल की धड़कन बढ़ जाती है, है तरल पसीना माथे पर, मन में मेरे घबराहट है। जाने ये किसका साया है, जाने ये किसकी आहट है।
वाह।
अंधेरे में आकर उन हाथों ने मुझको बाहों में भींच लिया, एक ने मुंह पर हाथ रखा और एक ने आंचल खींच लिया।
क्या बात है।
नारी के सम्मान को मिलकर तार तार सा कर डाला, मर्यादा की आंचल को फिर जार जार सा कर डाला।
वाह।
मारा है मुझको, पीटा है, बालों से मुझे घसीटा है, फिर बर्बरता की उन सारी सीमाओं को तोड़ दिया, उन घनी अंधेरी सड़कों पर फिर मुझे तड़पता छोड़ दिया।
वाह। वाह।
उन घनी अंधेरी सड़कों पर फिर मुझे तड़पता छोड़ दिया।
वाह वाह।
सन्नाटे में चीख रही थी, खून से लथपथ वो काया, सबने तस्वीरें खींची, कोई मदद को आगे ना आया।
वाह।
सबने तस्वीरें खींची, कोई मदद को आगे ना आया। कोई मदद करो, शुक्रिया भाई, शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया।
वाह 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 वाह।
कोई मदद करो, कोई मदद करो।
अम अमरुल्ला खान साहब और
ये चीख चीख कर चीख भी मुझसे रूठ गई, जब होश में आई इस समाज की बातें सुनकर टूट गई।
वाह वाह।
दो मिनट और लूंगा भाई।
क्या बात है, क्या बात।
परिवार की बदनामी होगी, सब यही मुझे समझाते हैं, ये नई उम्र के लड़के हैं, थोड़ा तो बहक ही जाते हैं। अरे भूल जाओ जो हुआ उसे, ये लड़के तो बच ही जाएंगे, तुम लड़की हो, दुनिया वाले तुम पर ही प्रश्न उठाएंगे। क्यों निकली थी अकेली रात में? हाँ, क्यों निकली थी अकेली रात में? क्यों कोई नहीं था साथ में? क्या मेकअप था, क्या गहने थे, क्या छोटे कपड़े पहने थे? ये प्रश्नों की भूल भुलैया में सच्चाई कहीं खो जाती है। सब भूल जाओ ये कहने वालों, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती है? कैसे भूलूं उन रातों को, मुझको छूते उन हाथों को, उन सारी तकलीफों को, कैसे भूलूं उन चीखों को।
वाह।
मेरे शरीर की चोटें तो कुछ दिन में ही भर जाएगी, लेकिन मन की पीड़ा सारी उम्र साथ रह जाएगी।
वाह।
सब भूल जाओ, सब भूल जाओ, सब भूल जाओ कहने वालों, याद रखो ये आखिरी गलती आपकी भी हो सकती है, कल सड़क पर बेसुध बहन या बेटी आपकी भी हो सकती है।
वाह।
याद रखो ये आखिरी गलती आपकी भी हो, शुक्रिया भाई, ये आपकी भी हो सकती है, कल सड़क पर बेसुध बहन या बेटी आपकी भी हो सकती है।
वाह। वाह।
और इस एहसास से बढ़कर कोई दर्द नहीं हो सकता है, जो नारी का अपमान करे वो मर्द नहीं हो सकता।
वाह।
शुक्रिया।
ये थे हाज़रीन जनाब।
आखिरी लाइन है, जो नारी का अपमान करे वो मर्द नहीं हो सकता है।
अच्छा बात।
जब सजा मौत की लागू होगी सारे दोषी लड़कों पर, फिर कोई लड़की नहीं मिलेगी खून से लथपथ सड़कों पर।
वाह।
आखिरी लाइन, आओ प्रण लो मेरे साथ और ये आह्वान करो, तो आओ प्रण लो मेरे साथ ये आह्वान करो, अपनी मर्यादाओं को समझो, नारी का सम्मान करो। नारी, बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, thank you so much.